ओम शांति। दो युगों तक दुख का अनुभव करने वाली आत्माएं संगम युग पर जब दुख हरता सुख करता बाप से मिलती हैं तो न केवल सुख की अनुभूति होती अपितु अतीन्द्रिय सुख का भी अनुभव करती हैं, जिसके आधार पर हम आत्मा 21 जन्म बेहद की बादशाही प्राप्त करती। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 23 अगस्त 2024 के मधुर महावाक्यों को। कौन सी बात हमारी बुद्धि में अर्थ सहित है? सारे सृष्टि का चक्र कैसे फिरता है? Aaj ki Murli के आधार पर किस किस को पतित पावन नहीं कह सकते? गंगा को, देवताओं को, ब्रह्मा विष्णु शंकर को। संगम युग में हम क्या करते हैं? यह ज्ञान सुनते, बाप से वर्षा लेते, श्याम से सुंदर बनते, गोरा बनने का पुरुषार्थ करते, दुख से निकल चोटी पर चढ़ते, सुख धाम चलने का पुरुषार्थ करते। हम विश्व की सब आत्माओं के आधार मूर्त कैसे हैं? हमारी दृष्टि से सृष्टि बदलती, हमारे श्रेष्ठ कर्मों से श्रेष्ठाचारी दुनिया बनती, हमारी श्रेष्ठ वृत्ति से विश्व का वातावरण परिवर्तन होता, हमारी पवित्र दृष्टि से विश्व के आत्माएं और प्रकृति दोनों पवित्र बनते। क्या होने से क्या होता है? याद न करने से पावन नहीं बनते, कामचिता पर चढ़ने से काले बन जाते, सतोप्रधान बनने का पुरुषार्थ करने से गोरा बनते, शरीर को चोट लगने से आत्मा को दुख फील होता, बाप के मिलने से सेकंड में विश्व का मालिक बन जाते, सर्वशक्तिमान को अपना साथी बनाने से कोई भी विघ्न रोक नहीं सकता, विश्व परिवर्तन की जिम्मेवारी के ताजधारी बनने से भविष्य का ताज तख्त मिलता। कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा क्यों है। जल्दी जल्दी पुरुषार्थ करना है क्योंकि विनाश सामने खड़ा है। इस दुनिया को दुखधाम कहते हैं क्योंकि इस समय अपार दुख हैं। श्री कृष्ण को भी श्याम सुंदर कहते हैं क्योंकि हम अभी श्याम से सुंदर बन रहे हैं। छोटा बगीचा कांटों का जंगल बन जाता है क्योंकि पांच विकारों की प्रवेशता होती है। अच्छे रतन भी चलते चलते बाप को याद करते हैं क्योंकि जन्म जन्मांतर का पापों का घड़ा भरा पड़ा है। सतयुग में क्या होता है और क्या नहीं? क्या होता है? निडर, धनवान, अपार सुख, हमारा राज्य, थोड़ी ज़मीन। क्या नहीं होता है? डर, दुख, रावण, अकाले मृत्यु, किसी और का राज्य।
शिव बाबा को याद करने से क्या फ़ायदे होते? सब दुख दूर हो जाते, अंतमति सो गति होती, पापों का बोझा उतरता, आत्मा सतो प्रधान बनती, इक्कीस जन्मों का सुख सामने आता, अंत समय एक बाप की याद में रह सकते। हमें किन बातों की धारणा करनी है? इन आँखों से ईविल नहीं देखना है, सतो प्रधान बनने का पूरा पुरुषार्थ करना है, बाप की याद में कोई गफलत नहीं करनी है, बाप ने जो ज्ञान का तीसरा नेत्र दिया है उसी से देखना है, गृहस्थ व्यवहार में रहते बहुत प्यारी चीज़ बाप को याद करना है, अवस्था ऐसी बनानी है जो अंतकाल में एक बाप के सिवाय दूसरा कुछ भी याद न आए। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। समय बहुत कम है, मंजिल सामने है, तो इस समय हमें कोई गफलत नहीं करनी है। सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ करने में मुख्य रूप से चलते फिरते बाप को याद करने की मेहनत अवश्य करनी है। ओम शांति।